आज की मेडिसिन है ARSENIC ALBUM. मैं हूं DRNAYNAR और आप देख रहे हैं nvasavhomoeo. ARSENIC ALBUM जिसका common name white oxide of arsenic है और जिसका फैमिली नेम आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड है, जिसे हम लोग A S two O three से जानते हैं। इनके प्रूवर हैं हेनीमैन। आइए इसका मेंटल जनरल देखते हैं। Mental general symptoms, the disposition is, तो डिस्पोजिशन यानी होता है स्वभाव, यानी मरीज का स्वभाव कैसा होगा, उसका नेचर कैसा होगा। तो आगे कहता है पॉइंट ए में depressing, melancholic, despairing, indifferent. Depressing यानी उत्साहहीन, मेलानकोलिक यानी उदास, डिस्पेयर यानी निराश और इनडिफरेंट यानी कि विरक्त, यानी कि न्यूट्रल, अनचेंज्ड। नेक्स्ट में बी में बोलता है anxious, fearful, restless, full of anguish. Anxious यानी होता है चिंतित, यानी बराबर चिंता में डूबा हुआ। फियरफुल यानी डरा हुआ, रेस्टलेस, रेस्टलेस यानी बेचैन, फुल ऑफ एंग्विश। तो यहाँ एंग्विश यानी होता है दुख, यानी एक ऐसा व्यक्तित्व, एक ऐसी छवि बन रही है जो निराश है, हताश है और साथ में वह चिंतित भी है, डरा हुआ भी है और रेस्टलेस भी है और साथ में दुखी भी है। Irritable, sensitive, peevish, easily vexed. Irritable यानी होता है कि थोड़ी थोड़ी बातों में जो है चिड़चिड़ा हो जाना, रिएक्ट कर देना, सेंसिटिव है। और पीविश यानी तुनुक मिजाजी, यानी कब गुस्सा हो जाएगा थोड़ी थोड़ी बातों पे, इसे कहना मुश्किल है। ईजिली वैक्स्ड यानी चिढ़ना, यानी एक चिढ़ है उसके अंदर। ये पूरा का पूरा आप देख रहे हैं कि ये खाका बना हुआ है, यह डरा भी हुआ है, चिड़चिड़ा भी है, तुनुक मिजाजी भी है और दुखी भी है, साथ में घबराया हुआ भी है, डिप्रेस्ड भी है।
तो ये इस तरह का एक, एक खाका, एक मेंटल सिम्टम इसका बनता है। नेक्स्ट में बोलता है the greater the suffering the greater the anguish, restlessness and fear of death. तो फियर ऑफ डेथ आपको एकोनाइट में भी देखने को मिलेगा और फियर ऑफ डेथ आपको यहाँ भी मिलेगा। बट जो मेंटल सिम्टम ये कैरी कर रहा है वो इतने प्रोमिनेंट आपको ये सारे मेंटल सिम्टम एकोनाइट में नहीं मिलते हैं। और ये डीप एक्टिंग रिमेडी है और एकोनाइट क्या है, वह एक्यूट रिमेडी है। तो बोल रहा है the greater the suffering the greater the anguish, जितनी इसकी समस्या बढ़ेगी उतना ही यह दुखी होगा, उतना ही यह बेचैन होगा और साथ में इसे मौत का भी भय रहेगा कि ये जो परेशानी मेरे साथ बन रही है ये कहीं मेरे मौत का कारण न बने। नेक्स्ट में बोलता है mentally restless but physically too weak to move. दिमागी रूप से बिल्कुल बेचैन होगा, वो स्थिर नहीं रहेगा, बराबर बातों को सोचता रहेगा कि मैं इसका हल कहाँ से निकालूं, मेरे साथ कैसी कैसी समस्याएं हो गई हैं। लेकिन फिजिकली वो इतना वीक रहता है, इतना कमज़ोर रहता है कि वह अपने आप को हिला भी नहीं सकता है। Can not rest in a place, changing place continuously, want to be move from one bed to another and lies now here and there. Can not rest in a place, वह एक प्लेस पे रेस्ट नहीं करता है, थोड़ा थोड़ा इधर उधर चेंज करते रहता है अपने पोजीशन को। बट चूंकि वह बहुत वीक होता है, फिजिकली बहुत ज़्यादा वीक होता है, इसलिए वो ज़्यादा मूव नहीं कर सकता है, एक बड़ा मूवमेंट नहीं कर सकता है, बस छोटा मोटा थोड़ा बहुत इधर उधर हिलना। और आराम पाने के लिए बेड पे, बेड पे ही कभी यहाँ कभी वहाँ बेड पे ही ये आराम की तलाश करेगा। नेक्स्ट बोलता है anxious fear of death, think it useless to take medicine, is incurable, is surely going to die. यह चिंतित है, एंशियस फियर ऑफ डेथ, चिंता किस बात की चिंता इसे? मौत का भय है, ठीक। और इसे लगता है कि दवा खाना अब बेकार है क्योंकि जो बीमारी मुझे हुई है वह इनक्यूरेबल है, and is surely to die, और मैं पूरी तरह से विश्वस्त हूँ, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि मैं इस बीमारी से नहीं बचूंगा।
Dread of death when alone on going to bed. Dread वही चीज़ है, इंग्लिश शब्द का एक फियर का ही यह एक पर्यायवाची आप समझ लीजिए इसको। तो ड्रेड मतलब भी फियर ही होता है, फियर ऑफ डेथ को ही यहाँ लिखा है कि इसे मौत का भय होता है कब, जब यह अकेले हो जाए और जब यह सोने जाए, on the bed, on going to the bed. Next बोलता है attack of anxiety at night, drive out of bed, aggravate after midnight. Attack of anxiety यानी ये चिंता का जो इसके ऊपर एक अटैक होता है, यह कब होता है? रात्रि के समय में, रात में। ड्राइविंग आउट ऑफ बेड, और यह जो इसके ऊपर इतना जो चिंता सवार हुआ है यह इसे बिछावन से उठा देता है, एग्रावेट्स आफ्टर मिडनाइट। और इस तरह की समस्या बढ़ती कब है? तो वह मध्यरात्रि यानी कि बारह बजे के बाद। नेक्स्ट बोलता है teething children are pale, weak, fretful and want to be carried rapidly. अब यहाँ एक शब्द आता है फ्रेटफुल, यानी ये होता है चिड़चिड़ा, सताने वाला, तुनुक मिजाजी। अब वो ऐसा बच्चा टीथिंग चिल्ड्रेन जिसकी दांत निकल रही हो और वो देखने में कैसा हो, पीला हो, कमज़ोर हो और चिड़चिड़ा हो और हमेशा चाहता हो कि मुझे कोई उठाए यानी गोद में रखे। अब गोद में क्यों रहना चाहता है? क्योंकि वो वीक है, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा कि physically too weak to move, तो वो इतना कमज़ोर होगा, बच्चा हो, मेल हो, फीमेल हो, चाइल्ड हो, गर्ल हो, उससे कोई लेना नहीं है। बट आर्सेनिक का पेशेंट फिजिकली वीक होता है, बहुत ज़्यादा वीक होता है, और पेल बोल रहा है तो संभवतः है कि उसमें कहीं ना कहीं हेमोग्लोबिन की कमी हो, आयरन की कमी कह लीजिए, ब्लड की कमी कह लीजिए, what ever the name, उससे मतलब नहीं है, बट हमें तो यहाँ सिम्टम पे ध्यान देना है। तो ये था हमारा मेंटल। अब आते हैं हम फिजिकल जनरल में। Great prostration with rapid sinking of vital force, fainting. अब ग्रेट प्रोस्टेशन, इसको इसने बोल्ड लेटर में लिखा है, ठीक है। तो बोल्ड लेटर में जो लिखा जाता है वो सबसे हाई ग्रेड का सिम्टम होता है, और इटैलिक में लिखा है वो उससे कम हुआ, और नॉर्मल में जो लिखा हुआ है वो सबसे कम हुआ। तो ये ग्रेट प्रोस्टेशन लिखता है फिजिकल जनरल का सबसे पहला symptom with sinking of vital force, fainting.
यानी इसको भयानक कमजोरी होगा। इसे ऐसे लगेगा जैसे कि मैं बचूंगा नहीं, ये इतनी कमजोरी होगी कि इसे मौत का भय सामने नजर आएगा। इसे लगेगा कि मेरी मौत बिल्कुल करीब है और इतनी करीब है कि दवा भी अब इस काम में नहीं आएगा। नेक्स्ट में बोलता है burning pain, the affected part burns like fire as if hot coal were applied to the part. तो ये बोलता है कि बर्निंग पेन एक तरह का जलता हुआ दर्द, दर्द में जलन, ऐसा लगेगा जैसे कि किसी ने जलता हुआ कोयला उस पर रख दिया हो, इतने तेज जलन होता है। ये भी बोल्ड में लिखा हुआ है, the burning pain the affected parts burn like fire, यानी आग में जैसे हाथ पड़ जाने पे जलता है, बिल्कुल जलन महसूस होता है, वैसा महसूस होगा। लेकिन किस केस में? जहाँ दर्द है जिस पार्ट में, वो इस तरह का सिम्टम दे। नेक्स्ट में बोलता है कि ameliorated by heat, hot drink और हॉट एप्लीकेशन। तो बर्निंग सिम्टम जो है वह हॉट से क्या होगा? एमुलरेशन होगा। एंथ्रासिनम में भी ऐसे देखने को मिलता है। Can not bear the smell और साइट ऑफ फूड, वह देख नहीं सकता है और बियर नहीं कर सकता है, सहन नहीं कर सकता है फूड को देखना या उसकी महक, ऐसा कोल्चिकम और सीपिया में भी है। इससे क्या होता है? नोजिया डेवलप होता है, वोमिटिंग की tendency. Great thirst for cold water, drink often but little at a time, eat seldom but much. Great thirst for cold water यानी ठंडे पानी के लिए जो प्यास इसको लगती है वह किस चीज़ की लगती है? ठंडे पानी पीने की इसको प्यास लगती है। ड्रिंक ऑफ्टेन, पीता भी है, ऑफ्टेन यानी कभी कभी और थोड़ा थोड़ा, but little at a time, एक समय में थोड़ा थोड़ा पीता है। It seldom but much यानी खाता भी है कभी कभी, बट क्या खाता है? ज़्यादा खाता है। पानी थोड़ा थोड़ा पीता है और खाना ज़्यादा ज़्यादा खाता है। नेक्स्ट बोलता है rapid emaciation with cold sweat and great debility, tuberculinum veratrum of affected part marasmus. Rapid emaciation यानी बहुत तेज़ी से क्या होता है? इमिसिएशन होता है, यानी सूखता है। कहाँ? जो इफेक्टेड पार्ट है वो। विथ कोल्ड स्वेट, पसीना आएगा जो इफेक्टेड पार्ट है वहाँ पे ठंडा पसीना, और बहुत ही ज़्यादा डीएबिलिटी यानी कि कमजोरी के साथ।
यानी मूव भी नहीं कर सकता है, उस पार्ट की एबिलिटी बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर जाएगी। ऐसे ट्यूबरकुलिनम और वेरेट्रम में भी है। अफेक्टेड पार्ट मेरेस्मस, यानी वही सुखंडी इमिसिएशन को ही मेरेस्मस भी बोलते हैं। Excessive exhaustion from least exertion, यानी थोड़ा सा अगर वो काम करता है, थोड़ा सा अगर एग्जर्शन यानी होता है कि किसी प्रकार का भी एफर्ट लगाना, थोड़ा सा भी एफर्ट लगाता है तो उससे क्या होता है, एक्सेसिव एग्जॉशन हो जाता है, यानी बहुत ज़्यादा थकान हो जाता है लिस्ट एग्जर्शन से। नेक्स्ट बोलता है exhaustion is not felt by the patient while lying still. When he move he is surprise to find himself so weak. तो ये जो है एग्जॉशन उसे तब तक महसूस नहीं होता है जब तक वह बिल्कुल चुपचाप सोया हुआ है, लेकिन जैसे ही वह खुद को हिलाने की कोशिश करता है या हिलता है तो वह बिल्कुल चौंक जाता है, सरप्राइज हो जाता है इतनी थकान को महसूस करके। Symptoms generally worse from one to two P M and twelve to two A M, यानी जो भी सिम्टम्स है वह सुबह दिन में एक बजे से दो बजे के बीच में, यानी कि दोपहर का समय, और रात्रि में बारह बजे से दो बजे के बीच में बुरी तरह से बढ़ता है। Bad effect from decayed food, animal matter, whether by inoculation, olfaction और ingestion. Bad effect from decayed food, decayed food यानी सड़ा हुआ भोजन या फिर एनिमल मैटर, मांस बोल लीजिए या फिर पशु से मिलने वाला, एनिमल से मिलने वाला कोई भी खाद्य पदार्थ अगर सड़ गया हो और इसके शरीर में किसी भी माध्यम से सड़ा हुआ चीज़ या खराब हुआ चीज़ अंदर जाएगा तो उसका इसके ऊपर बैड इफेक्ट होगा। अब वो रास्ता या तो इनऑकुलेशन यानी टीकाकरण के माध्यम से भी अगर कोई ऐसा खराब चीज़ इसके अंदर चला गया, ऑल्फेक्शन यानी नाक के माध्यम से, और इंजेक्शन यानी मुंह के माध्यम से चला गया तो इसका बैड इफेक्ट इसके ऊपर होता है। Complaints return annually, Carbo veg, Lachesis, sulphur and thuja. साल के में एक बार ज़रूर ही इसके सभी समस्याओं समस्याएं जो हैं वो वापस आती हैं एक फिक्स टाइम पे। नेक्स्ट नेक्स्ट सिम्टम है gastro intestinal system, burning thirst without special desire to drink. अब यहाँ बोल रहा है कि ऐसा भी बर्निंग जलता हुआ प्यास हो सकता है जिसमें पानी पीने की कोई इच्छा नहीं हो। पीछे पानी पीने की इच्छा थी कोल्ड ड्रिंक की, बट कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि इच्छा ही नहीं हो। The stomach does not seems to tolerate because it can not assimilate cold water. अब स्टोमक जो है टॉलरेट ही नहीं कर पाता है, ये जो पिएगा उसको टॉलरेट नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि एसिमिलेशन यानी अवशोषण की क्रिया बिल्कुल ख़त्म है, नहीं कर सकता है। Cold water lies like a stone in a stomach, और वह पानी जो है वह इसके पेट में एक पत्थर के तरह जा कर के महसूस होता है कि एक पत्थर जो है हम खा लिए हैं और वो पेट में एक तरफ बिल्कुल पड़ा हुआ है। It is wanted but he can not और डेयर not drink it. अब या तो इसको ठंडे पानी का वांट होता है बट ये हिम्मत नहीं कर पाता है इसको पीने के, और पीता भी है तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, लिटिल। पीछे हमने पढ़ा लिटिल क्यों पीता है, क्योंकि ज़्यादा पिएगा तो वो पानी जा कर के पेट में बैठ जाएगा, तो उसे लगेगा कि जैसे एक पत्थर रखा हुआ है। नेक्स्ट बोलता है gastric derangement after cold fruit, ice cream, icy water, sour beer, bad sausage, alcoholic drink, strong cheese. अब ये सॉसेज जो बैड सॉसेज बोल रहा है, मांस से बना हुआ एक भोजन का पदार्थ होता है जिसे हम लोग सॉसेज बोलते हैं। तो इस तरह का जो भी चीज़ है, इस चीज़ को अगर ये खाता है, ठंडा आइसक्रीम हो गया, कोल्ड फल हो गया, ठंडा फल हो गया, ठंडा वाटर हो गया, ठंडा बियर हो गया, अल्कोहल हो गया, ये सारे इसके गैस्ट्रिक डीअरेंजमेंट यानी पेट को ख़राब कर देते हैं। पेट ख़राब होता है तो क्या होता है नेक्स्ट में बता रहा है। डायरिया आफ्टर ईटिंग और drinking, stool scanty, dark coloured, offensive and whether small और large, follow by great prostration. अब ये बोल रहा है कि डायरिया होगा इसके बाद आफ्टर ईटिंग और ड्रिंकिंग। स्टूल कैसा होगा, स्कैंटी थोड़ा होगा, डार्क कलर का होगा और बिल्कुल ऑफेंसिव यानी बहुत दुर्गंध होगा उसके अंदर, काला रंग का बहुत दुर्गंध होगा। What ever small और large followed by great prostration. Stool ज़्यादा हो या कम हो उससे मतलब नहीं है, बट स्टूल करने के बाद महान कमजोरी, ग्रेट प्रोस्टेशन इसको महसूस होगा, जो कि हम लोगों ने फिजिकल जनरल में पहला ही सिम्टम पढ़ा था, ग्रेट प्रोस्टेशन। उसी चीज़ को यहाँ लिखता है। नेक्स्ट में बोलता है haemorrhoid with stitching pain when walking और सिटिंग Not at stool. अब ये बोल रहा है हेमरॉयड यानी पाइल्स, बवासीर, कब होगा इसको? स्टिचिंग पेन होता है उसमें, एक चुभता हुआ दर्द कब होगा? जब ये चलेगा या बैठेगा। Not at stool, पिखाना जब ये करेगा, स्टूल करेगा, उस समय इसे पाइल्स का दर्द नहीं होगा। ये एक यूनिक सिम्टम है, ये एक यूनिक सिम्टम है। प्रिवेंटिंग सिटिंग और स्लीप, और ये इसको सोने और बैठने से रोकता है। Burning pain aggravates by heat. Features, fissures make voiding urine difficult. अब उधर तो हमने पढ़ा कि जो बर्निंग पेन था, फिजिकल जनरल में ही हम लोगों ने पढ़ा कि burning pain ameliorated by hot application, but यहाँ हेमरॉयड पाइल्स के केस में थोड़ा सा उल्टा है, इसमें होने वाला बर्निंग पेन हीट से बढ़ जाता है और जो दरार पड़ता है, फिशर्स जो है, makes voiding urine difficult. Voiding यानी बाहर की तरफ निकालना, पेशाब को बाहर की तरफ निकालने में बहुत दिक्कत होने लगती है। Next symptom respiratory system, breathing asthmatic. अब रेस्पिरेटरी में इसके पेशेंट में एस्थमा भी देखने को मिलेगा, यानी डिफ़िकल्ट इन ब्रीथिंग, सांस लेने में उसको काफ़ी तकलीफ हो रही है। मस्ट सीट बैठ जाएगा और बेंड फॉरवर्ड आगे की तरफ झुक सकता है, झुक जाएगा। Spring out of bed at night, और ये कूद के बैठ जाता है बेड पर, कब? रात में, स्पेशली आफ्टर ट्वेल्व ओ क्लॉक। वही एग्रावेशन जो हमने पीछे बताया कि एक बजे से बारह बजे, बारह बजे से दो बजे के बीच में रात्रि में बढ़ेगा और दिन में आपको एक से दो के बीच में। तो ये बारह बजे क्या होगा कि इसका एग्रावेशन होगा। Unable to lie down of for fear of suffocation, और यह फिर सो नहीं पाता है। जब ये बिछौन से कूद के उठ उठ जाता है, आगे की तरफ झुक जाता है या बैठ जाता है, तो सोने की हिम्मत नहीं करता है। इसको लगता है कि फियर ऑफ सफोकेशन, कि मेरा दम घुट कर ही जो है, मेरा दम ही घुट जाएगा और इसी से मैं मर जाऊंगा। Fear of suffocation. Attack like croup instead of the unusual urticaria. अब क्रॉप ये खांसी, खांसी इसको होता है, इसको अटैक आता है खांसी का, जिसमें क्रॉप में अपर रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है, अपर रेस्पिरेटरी जो ट्रैक है, वो इन्फेक्टेड हो जाता है। और ये कब होता है? आर्टिकेरिया यानी चकत्ता चकत्ता निकलता है इसके शरीर पे, और <clears throat> और पास्ट हिस्ट्री में कभी इसने उस चकत्ते का किसी तरह से इलाज किया हो या फिर वो दब गया हो, चाहे जो भी हुआ हो, कुछ ना कुछ पास्ट हिस्ट्री में आपको आर्टिकेरिया मिलेगा।
तो उसके बाद भी अगर किसी को खांसी की समस्या आ रही है तो उसमें बाकी सारी सिम्टम्स अगर मिलते हैं तो उसमें ARSENIC ALBUM अच्छा काम करेगा। नेक्स्ट में बोलता है skin, anasarca, skin pale waxy earth coloured acetic acid. Anasarca पूरे शरीर में आपको क्या हो जाएगा, एडीमा डेवलप कर जाएगा, यानी कि पूरे शरीर में एकुमुलेशन ऑफ वाटर देखने को मिलेगा। बाहर से देखने पे चमड़ा कैसा दिखेगा, पेल पीला और वैक्सी यानी चमकीला, ऐसा लगेगा जैसे मोम किसी ने ऊपर से डाल के और पॉलिश कर दिया हो। अर्थ कलर्ड यानी थोड़ा सा मटमैला रंग का पीलापन लिए हुए, ऐसा आपको एसिटिक एसिड में भी मिलता है। Skin dry and scaly, cold blue and wrinkled with cold clammy perspiration. Skin कैसा होगा, सूखा होगा, ड्राई एंड स्केली यानी थोड़ा सा पपड़ीदार, कोल्ड ब्लू एंड रिंकल्स ठंडा और ब्लू, ब्लू कलर का नीला पड़ा हुआ, और रिंकल्स यानी झुर्रियाँ उसमें होंगी। तो सूखे स्किन में तो झुर्री होती है, और इसी चीज़ को यहाँ पे बोल रहा है लाइक ए पर्चमेंट। पर्चमेंट का मैंने पिक्चर डाल दिया है, आप देख लेंगे। पर्चमेंट, पर्चमेंट में स्किन इसी तरह का नज़र आता है। और साथ में आपको उस पर क्या कैसा परस्पायरेशन मिलेगा, कैसा पसीना मिलेगा, कोल्ड क्लेमी चिपचिपा परस्पायरेशन मिलेगा। वाइट एंड पेस्ट्री, पेस्ट्री यानी होता है चिपचिपा और क्लेमी यानी भी चिपचिपा होता है, एक ही बात को ये बोल रहा है। Black vesicles and burning pain, काला काला आपको वेसिकल्स नज़र आएगा जिसमें क्या होगा, बर्निंग पेन होगा, एक जलन होगा। तो ये था आपका स्किन का, जिसमें हमने देखा कि एनासार्का भी है और हमने देखा कि पर्चमेंट लाइक एक अपीयरेंस ऑफ स्किन आपको नज़र आएगा। जो स्किन कैसा होगा, छुइएगा तो वह ठंडा होगा, नीला पड़ा होगा, झुर्रीदार होगा, रिंकल्स होगा, स्केल्स होंगे उसमें, पपड़ियाँ भी आपको देखने को मिलेंगी, और विथ ब्लैक वेसिकल्स और बर्निंग पेन होगा। मोडालिटीज़ देख लेते हैं। Aggravation after midnight 1 to 2 A M और पी एम, या तो सुबह में 1 से 2 के बीच में या फिर दोपहर में 1 से 2 के बीच में, फ्रॉम कोल्ड, कोल्ड ड्रिंक और food, when lying on affected side और विथ the head लो।
अब या तो कोल्ड ड्रिंक कोल्ड फ्रूट से फूड से बढ़ेगा या फिर लाइंग ऑन इफेक्टेड साइड, जो जिस साइड में दिक्कत है उस साइड से सोने पे और माथे को नीचे करने से। एमुलरेशन कब होगा? From heat in general, reverse of reverse of secale. तो सिकेली कोर में जो आ, वहाँ हीट से क्या होता है? एग्रावेशन होता है या एमुलरेशन होता है। एक्सेप्ट हेडेक, हेडेक इसका किस तरह से एमुलरेट होता है? कोल्ड एप्लीकेशन से, which is temporarily ameliorated by cold bathing Spigelia. तो कोल्ड बाथिंग से भी या फिर कोल्ड एप्लीकेशन से क्या होगा कि माथे का जो है दर्द जो है इसका कम होगा। ऐसा किस में है? स्पाइजेलिया में। Burning pain ameliorated by heat. तो बर्निंग पेन जो है वह किस चीज़ से कम होगा? हीट एप्लीकेशन से, हमने पीछे पढ़ा था। रिलेशन में देखते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, तो कॉम्प्लीमेंट्री में है एलियम सटाइवा, कार्बोवेज, फास्फोरस और पायरोजिनम। तो ये सारे आर्सेनिक के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। सिम्टम मिलने पे आर्सेनिक के बाद आप इन लोगों को दे सकते हैं। Arsenic should thought of in ailments from chewing tobacco, alcoholism. तो आर्सेनिक के बारे में आप सोच सकते हैं कब? जब ऐसी समस्या उत्पन्न हुई हो ज़्यादा गुटखा चिबाने से या फिर खैनी उनी खाने से, अल्कोहलिज्म यानी ज़्यादा शराब पीने से, सी बाथिंग यदि आप समुद्र के किनारे गए हैं और वहाँ पे आपने समुद्र में स्नान किया है, सॉसेज पॉइजनिंग वही जो मैंने बोला मीट जो है सड़ा हुआ मीट खाने से, डिसेक्टिंग वुंड यानी डिसेक्टिंग यानी ऐसा वुंड जिसको जिसमें चीर चीरा फाड़ चीरा फाड़ा गया हो, उस वुंड में अगर कोई एलिमेंट्स उत्पन्न होता है तो उसके पॉइजनिंग में भी, उस केस में भी आप आर्सेनिक को सोच सकते हैं। And anthrax poisoning, anthrax poisoning में फीवर होगा, चिल होगा, चेस्ट डिस्कम्फर्ट होता है, shortness of breath, confusion, dizziness, cough, nausea, vomiting, stomach pain, headache, sweats. तो ये सारे सिम्टम्स आर्सेनिक से अगर इन सारे बीमारियों में इस तरह के मैनिफेस्टेशन में आर्सेनिक के सिम्टम्स मिलते हैं तो आप आर्सेनिक के बारे में सोच सकते हैं। स्टिंग ऑफ वेनस इंसेक्ट्स, यानी स्टिंग यानी डंक, यानी कोई घातक जहरीला अगर इंसेक्ट है उसने डंक लगाया हो और इस तरह का सिम्टम डेवलप हो रहा हो तो उसमें भी आप आर्सेनिक के बारे में थिंकिंग कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स ARSENIC ALBUM. फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। थैंक्स।